Hello everyone, welcome to my channel. So इस वीकली zodiac reading में हम Aquarius यानी कि कुंभ राशि वाले लोग लिए देखेंगे कि उनका ये जो वीक है वो कैसा रहेगा, कौन-कौन सी एनर्जीज आपके सराउंडिंग में रहेंगी, साथ में जो भी एडवाइस होगी आप लोग के लिए मैं वो भी आपको देने की कोशिश करूँगी। और ये रीडिंग आपके Sun Moon and Rising sign के लिए है। तो शफल कर लेते हैं कार्ड्स। Aquarius कुंभ राशि, सिक्स ऑफ वॉन्ड्स, यहाँ पे फर्स्ट कार्ड ही सिक्स ऑफ वॉन्ड्स है। फोर ऑफ वॉन्ड्स, हम्म, काफ़ी पैशनेट रहोगे इस वीक, काफ़ी अपना जैसे काम करने के लिए ना एक अलग ही पैशन होगा, अपने कैरियर के लिए एक अलग ही पैशन होगा। बहुत जल्दी आप चाहते हो कि आप ग्रोथ कर लो, आपका जो भी कैरियर है, आप जिस भी चीज़ में काम कर रहे हो। एंड यहाँ पे मैं देख रही हूँ कि वो ग्रोथ जिसको आप मैनिफेस्ट कर रहे थे, जिसको आप बहुत टाइम से चाह रहे थे, इस वीक आपको देखने को भी मिलेगी। तो एक सेलिब्रेशन वाला पीरियड, एक खुशियों वाला पीरियड मुझे यहाँ पे आप लोगों के लिए नज़र आ रहा है कि काफ़ी अपने सराउंडिंग में मैं कहूँ खुशियाँ बांट रहे हो, अपने फ्रेंड से मिल रहे हो, अपने घर में सेलिब्रेट कर रहे हो। जैसे आपने कोई गोल सोचा था, कोई एम सोचा था एंड वो आपको मिल गया है। यहाँ पे मुझे ऐसी एनर्जीज नज़र आ रही हैं। मैं बताती हूँ और आपको पहले कार्ड्स निकाल लेती हूँ। Aquarius कुंभ राशि, the hermit, hmm, temperance, okay, three of swords. Okay, so यहाँ पे दो टाइप की एनर्जीज हैं। वैसे मैं आपको बताती हूँ, पहले मैं आपके कैरियर की बात करती हूँ। सो कैरियर का यहाँ पे ऐसा है कि एक तो जो आपने चीज़ सोची थी, जो भी आपने गोल सोचा था वो आपको मिल रहा है, आपकी विश पूरी हो रही है, आप सेलिब्रेट कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पे कहा जा रहा है कि वो जो आपको खुशी मिल रही है, मैं कहूँ जो भी चीज़ हो रही है, ऐसा नहीं करना कि जो एफर्ट्स आप अभी तक करते आ रहे थे, जो मेहनत आप अभी तक करते आ रहे थे, उसको जस्ट मैं कहूँ स्टॉप कर दो। कहीं कहीं ऐसा ना हो कि रुक जाओ, थम जाओ, इस कॉन्फिडेंट में आ जाओ कि मेरा तो हो जाएगा। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि नहीं, जो भी चीज़ आप कर रहे हो, जितने एफर्ट्स आप अभी कर रहे हो, जितने मन से आप काम अभी कर रहे हो, आपको आगे भी उतने ही मन से, उतने ही एफर्ट से आपको काम करते हुए जाना है। क्योंकि अगर काम बढ़ रहा है यहाँ पे आपका, आपको ग्रोथ मिल रही है, तो साथ में आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी बढ़ रही हैं। तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप अपने काम करने के जो आवर्स हैं वो कम कर रहे हो। यहाँ पे ज़रूरत है कि और ज़्यादा आपको, मैं कहूँ, और ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आपके पास आ रही हैं, तो आपको और ज़्यादा, मैं कहूँ, रिस्पॉन्सिबल होना पड़ेगा। आपके मैं हेल्थ की बात करूँ तो हेल्थ आपकी अच्छी रहेगी, काफ़ी एनर्जेटिक आप फील करेंगे, काफ़ी पैशनेट रहेंगे। बस यहाँ पे कहा जा रहा है कि ओवर ईटिंग, ओवर डाइटिंग कहीं ऐसा ना हो कि इस सेलिब्रेशन में आप बहुत ज़्यादा मैं कहूँ कुछ ओवर खा लें, तो अपने खाने पीने का आपको यहाँ पे ख्याल रखना है। एक आपके डाइजेशन का आपको ख्याल रखना है, ये आपको कहूँगी। दूसरा यहाँ पे दी हर्मिट और टेम्परेंस के कार्ड हैं, दोनों ही मेजर अरकाना है और साथ में आए हैं, तो मुझे ऐसा लगता है कि रिलेशनशिप में थोड़ी सी प्रॉब्लम्स आपकी चल रही हैं, सारी चीज़ें इतनी सही नहीं चल रही हैं। या तो आप लोग सेपरेशन में हो, आप लोग की बातें नहीं हो रही हैं, आप अपने पार्टनर से मिलने का वेट कर रहे हो। रिलेशनशिप के लिहाज से मुझे ये वीक थोड़ा सा मैं कहूँ ऐसा थोड़ा सा रिलेशनशिप की साइड से आप परेशान रहेंगे, क्योंकि यहाँ पे दी हर्मिट की एनर्जी है। जैसे कि आपकी जो भी एक्सपेक्टेशंस थी वो पूरी नहीं हो पाई, वो फुलफिल नहीं हो पाई, तो उनकी वजह से मुझे यहाँ पे आप थोड़े से परेशान नज़र आ रहे हो। बट साथ में यहाँ पे टेम्परेंस का कार्ड है, सो ये कह रहा है कि देखो जो है आपके सामने है, जो सिचुएशन है आपके सामने है, उस पर कब तक दुखी रहोगे, उसकी वजह से कब तक परेशान रहोगे। ये कार्ड हीलिंग को बता रहा है कि हीलिंग पर ध्यान दो, अपनी हीलिंग करो, पेशेंस आपको रखना पड़ेगा। ये ये टेम्परेंस है ना, ये इसमें बहुत पेशेंस है। तो एक तो यहाँ पे मैं आपको बताती हूँ, एक तो आपको पेशेंस रखना है आपके अंदर, दूसरा अपनी हीलिंग पर ध्यान देना है कि जहाँ भी जो भी इश्यूज़ हैं उनको हील करो। आपकी लव लाइफ में कहूँ कभी भी इजी नहीं रही होगी, कभी भी मैं कहूँ उसमें काफ़ी सारे मैं कहूँ अप्स एंड डाउन्स चलते ही रहते होंगे, परेशानी आती ही रहती होंगी। तो आप लोग का थोड़ा ऐसा होगा कि हमारे नसीब में ऐसा ही है क्या, हमारे भाग्य में ऐसा ही है क्या। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कुछ भी ऐसी चीज़ों को ना सोचो। ये कार्ड साथ में मुझे बैलेंस के लिए भी कह रहा है कि आपकी पर्सनल लाइफ और आपकी प्रोफेशनल लाइफ में बैलेंस होना ज़रूरी है और चीज़ों को समझना ज़रूरी है। एक चीज़ और कि यहाँ पे रिलेशनशिप में अगर आपको बहुत जल्दी मैं कहूँ गुस्सा आ जाता है, आप जल्दीबाजी में डिसीज़न ले लेते हो, हम्म तो आपको कोई भी डिसीज़न लेने से बचना है कि आप गिव अप करना सोच रहे हो या फिर आप कुछ भी ऐसी चीज़ सोच रहे हो, तो ये कह रहा है कि जल्दीबाजी में कोई भी डिसीज़न ना लें, ऐसा ना हो कि आपको बाद में रिग्रेट हो फिर। तो ये कार्ड कह रहे हैं कि पेशेंस आपके अंदर होना चाहिए, थोड़ा सा चीज़ों को यहाँ पे गुजर जाने दो। आपके कैरियर के लिहाज से बहुत अच्छा है ये वीक, पर रिलेशनशिप में मैं आपको कहूँगी कि आप थोड़ा सा केयरफुल रहिएगा और अपने मन को शांत रखने की कोशिश करिएगा, पीस फाइंड आउट करने की कोशिश करिएगा। ओके, सो अब मैं यहाँ से कुछ और कार्ड्स देख लेती हूँ आपके लिए। Aquarius, कुंभ राशि, हैप्पी फैमिली। हम्म तो यहाँ पे आपकी फैमिली का मुझे ऐसा लगता है कि आप लोग बहुत ख्याल रखने वाले हो। आ, उनके बारे में आप लोग मुझे काफ़ी सोचते हुए दिखाई दे रहे हो, उनकी खुशियों के बारे में काफ़ी सोचते हुए दिखाई दे रहे हो। जैसे छोटी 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 चीज़ें होती है ना कि गिफ्ट ले आना सबके लिए, सबके लिए कुछ अच्छा सा प्लान कर लेना, कहीं पिकनिक पे बाहर घूमने चले जाना, तो मुझे ऐसा लगता है कि आप छोटी छोटी खुशियाँ जैसे ग्रैब करने वाले हो अपनी फैमिली के लिए।
ऐसा मुझे यहाँ पे नज़र आ रहा है। आप बहुत सोचते हो आपके घर वालों के बारे में कि कैसे और आपके फाइनेंसेस बेटर हो सके, कैसे सब लोग खुश रह सकें, जैसे कि आप सपोर्ट सिस्टम हो आपकी फैमिली का, ऐसी मुझे यहाँ पे एनर्जीज नज़र आ रही हैं। और देख लेते हैं यहाँ पे कुछ कार्ड्स। Aquarius, कुंभ राशि, एनवी। हम्म, इन वाली एनर्जी से आपको बचना है। एनवी वाली सिचुएशन में कि किसी से भी जेलस नहीं होना है। मुझे ऐसा लगता है कि आप लोग आपके पार्टनर से आ, या फिर जिस पर्सन के बारे में आप बहुत ज़्यादा सोच रहे हो, थोड़ी सी ऐसी एनर्जीज हैं एनवी वाली, थोड़ी सी जेलस वाली, तो ये एनर्जीज में आपको नहीं रहना है। किसी के, मैं कहूँ कि कोई आपको परेशान करता है तो जस्ट उन्हें उनके हाल पे छोड़ दो कि मैं कहूँ किसी के बारे में भी ना गलत नहीं सोचो, किसी के बारे में बुरा नहीं सोचो और सब छोड़ दो। कोई आपके साथ गलत करता है तो मैं कहूँ सबको उनके कर्मास का, मैं कहूँ सबके सामने उनके कर्मास ज़रूर आते हैं, लेकिन आप अपने मन में क्यों मैल लेके आओ, आप अपने मन को क्यों गंदा करो, छोड़ दो। जो सबका हिसाब किताब है सब होकर ही रहेगा। आप इन एनर्जीज में नहीं जाना, एनवी वाली, किसी से जलस वाली, क्योंकि ये ना अंदर से आपको ही खोखला करेंगी। आप समझ रहे हो मेरी बात को? आपको एक ग्रेट पर्सनैलिटी बनना है, खुश रहना है, हैप्पीनेस स्प्रेड करनी है, तो इन एनर्जीज में नहीं जाना। ओके, सो यहाँ से एक और कार्ड ले लेते हैं आप लोग के लिए, क्या गाइडेंस है। Aquarius, कुंभ राशि, बी स्ट्रॉन्ग। हम्म, तो यहाँ पे आपको स्ट्रॉन्ग रहने के लिए कहा जा रहा है कि स्ट्रॉन्ग रहिए। ये जो हर्मिट वाले मोड में है ना कि वीक नहीं पड़िए, किसी को चेज नहीं करिए, स्ट्रॉन्ग रहिए। और साथ में ये कार्ड ये भी कह रहा है कि आप, आप सोचते हो ना खुद को, आप उससे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो, उससे ज़्यादा स्ट्रेंथ आपके अंदर है। जस्ट आपकी विल पावर स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए, आप जो भी आप डिटर्मिनेशन है वो स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। और यहाँ पे अगर ये ऐसा, ये कार्ड ऐसा भी कह रहे हैं कि अगर आप अभी स्ट्रॉन्ग रह लोगे तो आपको इन फ्यूचर अच्छे अच्छे मैं कहूँ रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे, अच्छे आउटकम देखने को मिलेंगे और आपकी बातें भी सुनी जाएंगी। ओके, सो इस रीडिंग के लिए इतना ही। मुझे ज़रूर बताइएगा आपको कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा। मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे। बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए बाय।